Hello student, today I am going to talk on sixth part of atomic structure, that is last part. यानी कि ये चैप्टर आज एंड होने वाला है। स्टूडेंट, पिछले सेशन में हम लोग फंडामेंटल पार्टिकल के कैरेक्टरिस्टिक्स देखे थे, फिर उसमें न्यूट्रॉन का डिस्कवरी देखे थे, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम लोग गेन किए थे। और आज हम लोग एटॉमिक नंबर जानेंगे, एटम के जो कितने सीरियल वाइज नंबर होते हैं वो जानेंगे, एटम के मास कैसे निकालते हैं। तो कहा जाता है the number of proton present in the nucleus of an atom is called its atomic number and is denoted by letter Z. जैसे कि किसी भी एटम, कोई भी एटम हो, एलिमेंट के कोई भी ए बी सी कोई भी एलिमेंट के एटम है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो ए बी सी जो है इसका सीरियल नंबर कैसे डिसाइड होता है, कौन किसके बाद आता है, ये डिपेंड करता है किसी भी एटम के अंदर कितने प्रोटॉन हैं, दैट इज पॉजिटिव चार्ज वाले पार्टिकल्स, ठीक, जितने प्रोटॉन उतने उसके एटॉमिक नंबर, और इसको जेड से डिनोट करते हैं। फिर इसके जब मास के बारे में कहा जाता है कि टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन और टोटल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन को जोड़ दिया जाए तो इसके मास नंबर आते हैं, ठीक। तो मास नंबर के बारे में कहा जाता है प्लस कर दीजिए जितना भी इसमें प्रोटॉन है जितने न्यूट्रॉन, तो हमें निकल के आ जाएंगे क्या, इसके मास नंबर, और डैट इज ए, और इससे डिनोट किया जाता है ए से। फिर नेक्स्ट में हम लोग चलते हैं, जैसे कि अगर एक एग्जांपल क्लोरीन का लिया जाए तो उसमें होता क्या है, जैसे कि ये प्रोटॉन इसके अंदर में 17 होते हैं और इसके अंदर न्यूट्रॉन होते हैं 18, दोनों को ऐड करने पर आता है 35, और 35 ही इसके मास नंबर होते हैं, डैट इज इसका मास 35 समथिंग होता है, थोड़ा सा ज़्यादा 35.5, बट राउंड फिगर में देखें तो 35 ही लिया जाता है। देखिए यहाँ पे जो इसको रिप्रेजेंटेशन दिया जाता है, एटॉमिक नंबर जेड हो गया जो इसके प्रोटॉन के बराबर होगा यहाँ पे, और फिर इसके जो मास नंबर है दोनों को ऐड करने से हमें मिल जाता है यहाँ पे। फिर इसको रिप्रेजेंट किया जाता है 1735 इस तरह से, जो कि एटॉमिक नंबर ये हो जाएगा और इसके मास नंबर ये हो जाएगा। अब होता क्या है आइसोटॉप्स, इसको समझते हैं। आइसोटॉप्स का मतलब क्या है। देखिए आइसोटॉप्स के बारे में कहा जाता है सेम एलिमेंट होगा। देखिए एक एलिमेंट है, उसी के अलग-अलग फॉर्म अर्थ के क्रस्ट में पाए जाते हैं। तो अर्थ के क्रस्ट में एक एलिमेंट के अलग अलग फॉर्म है, तो उस अलग-अलग फॉर्म जो होते हैं उसके साथ क्या वेरिएशन है। देखिए सेम एलिमेंट होगा, एटॉमिक नंबर भी सेम होगा, बट डिफरेंस क्या है उसके मास नंबर में। यानी कि अगर एक एलिमेंट हम ले लें जो सबसे एबंडेंट होते हैं उसी को हम लोग कंसीडर करते हैं, उसी को मानते हैं कि यही एवरेज एटॉमिक मास है। और कहने का मतलब आइसोटॉप्स का मतलब आपको समझ में आ गया होगा, दैट इज़ कि सेम एलिमेंट होगा, कोई भी एलिमेंट हो, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल हमने दिया है हाइड्रोजन का, आइसोटॉप्स का मतलब सेम एलिमेंट, यहाँ भी हाइड्रोजन है, यहाँ भी हाइड्रोजन है, एच, यहाँ भी एच, एटॉमिक नंबर भी सेम होगा वन वन वन। देखिए सबके पहले में वन लगा है, यहाँ भी वन है और यहाँ भी वन है। देखिए सेम एलिमेंट रहा, एलिमेंट सेम होगा और उसके पास एटॉमिक नंबर भी सेम रहा, ये भी सेम रहा, बट इसके पास क्या है, न्यूट्रॉन के संख्या डिफरेंट है। एटॉमिक नंबर क्या बताता है, जेड बराबर प्रोटॉन, ठीक। तो डिफरेंस क्या है न्यूट्रॉन्स में, देखिए इसके पास एक सिर्फ प्रोटॉन होता है और इसके पास एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन, और इसके पास एक प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक। तो इसके बेसिस पर इसका नाम प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम नाम रख दिया गया है, ओके। तो फिर नेक्स्ट देखते हैं और इसके बारे में क्या इंफॉर्मेशन है। तो कहा जाता है, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, अगर तीन एक ही आइसोटोप के तीन फॉर्म हैं, ठीक। तो एक एलिमेंट है, जैसे कि हाइड्रोजन के बारे में बात किया, इसका तीन आइसोटॉप्स। तो होता क्या है कि एक एलिमेंट के तीन आइसोटॉप्स है, तो एक जो होते हैं आइसोटॉप्स वाले पार्ट, उसके एबंडेंसी होते हैं 98%, तो कहीं कहीं 99%, तो कहीं कहीं 99.9% भी होता है। तो उस केस में जो मैक्सिमम सबसे ज़्यादा होता है, तो जो सबसे मैक्सिमम है उसी को एवरेज मान लिया जाता है कि हाँ इतना ही होता होगा और इतना ही कंसीडर करके चला जाता है। जैसे हाइड्रोजन एक है, एलिमेंट जो हाइड्रोजन है इसका एटॉमिक नंबर एक और मास भी एक लेकर चला जाता है, दैट इज़ कि ए बराबर वन और मास जो है जेड एटॉमिक नंबर भी एक लिया जाता है, ठीक। तो इस तरह से हम लोग इसलिए लेते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा एच वन वाले एलिमेंट के प्रॉपर्टीज़ देखा जाता है सबसे ज़्यादा अर्थ क्रस्ट में, इसलिए ये भी अबंडेंसी को शो करता है। इस तरह से हम लोग देखें तो हाइड्रोजन दैट इज़ प्रोटियम का संख्या या अमाउंट सबसे ज़्यादा है। देखिए आइसोबार क्या होता है, आइसोबार यानी आइसो का मतलब सेम, आइसोस का मतलब होता है सेम, ठीक, और बार मतलब होता है, बार्स मतलब वेट, और जिसका भी वेट सिमिलर होगा वो आइसोबार में आएगा। कहा जाता है कि एलिमेंट डिफरेंट होगा, different element but same mass number हो तो आइसोबार हो सकता है। जैसे कि कैल्शियम और आर्गन के केस में ये देखने को मिल जाता है, कैल्शियम का एलिमेंट तो दोनों अलग है, सेम एलिमेंट भी होगा, एटॉमिक नंबर भी डिफरेंट होगा, बट सेम इसके मास नंबर है, यानी कि mass number of, mass number of argon is similar to mass number of calcium, ठीक। तो इसके बारे में एक ही चीज़ याद रखिएगा कि डिफरेंट एलिमेंट विच हैव, तो डिफरेंट एलिमेंट बोल दिए तो एटॉमिक नंबर भी डिफरेंट हो जाएगा, but same mass number is called isobar. Okay, देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है इसको समझते हैं। Electronic configuration of the atom. देखिए देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एटम में हम लोग समझते क्या है कि न्यूक्लियस के अराउंड जो भी ऑर्बिट होते हैं उसमें कैसे इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, कैसे सजे होते हैं उस ऑर्बिट में, तो उसी को बोलते हैं कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एटम। अब देखिए इसमें जो भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं अलग-अलग ऑर्बिट में होगा, पर्टिकुलर ऑर्बिट में होगा, सब इलेक्ट्रॉन का अलग-अलग एनर्जी होगा, फर्स्ट में अलग, सेकेंड में अलग। तो हम लोग को समझना है maximum number of, maximum number of जितने भी इलेक्ट्रॉन होते हैं किसी ऑर्बिट में क्या हो सकते हैं और किस ऑर्बिट में कितना होना चाहिए, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। और इसको एक, एक नहीं दो साइंटिस्ट बोर और ब्यूरी नामक साइंटिस्ट दो मिलकर इसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को बताना शुरू किए और इसी स्कीम को बोर ब्यूरी स्कीम बोलते हैं, जिसके अंदर हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को समझते हैं। अब हम लोग समझते हैं बहुत अच्छे तरीके से कि ये कैसे निकालते हैं किसी भी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो देखिए किसी भी, किसी भी ऑर्बिट में, ऑर्बिट वन हो या टू या थ्री हो, ठीक, तो किसी भी ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने का संख्या है टू एन स्क्वायर, ठीक। तो किसी खास ऑर्बिट में या सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे ये डिफाइन करेगा फार्मूला टू एन स्क्वायर। जैसे कि देखिए एन बराबर इसके ऑर्बिट नंबर या सेल नंबर, ये हो गया के एल एम एन, यानी पहला सेकेंड और थर्ड फोर्थ ऑर्बिट है। तो इस तरह से हम लोग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी ही निकाल सकते हैं। टू एन स्क्वायर टू, यहाँ एट, एटीन, थर्टी टू ऐसे आ सकता है, ठीक। तो एक और चीज़ देखिए, but the maximum number of electrons which can be present in outermost orbit that is valence shell is. देखिए हमेशा एक चीज़ याद रखिएगा, अगर ये ऑर्बिट है, ये न्यूक्लियस है, इसके अराउंड ऑर्बिट है, तो इसके सबसे बाहर वाले सेल जो होगा वैलेंस सेल, तो इसमें हमेशा एट होना ज़रूरी है, एट से ज़्यादा नहीं हो सकता है। वैलेंस सेल में हमेशा इलेक्ट्रॉन का संख्या एट होना चाहिए। एट है तो वो स्टेबल है, अगर एट नहीं है तो एट होने के लिए वो दूसरे एलिमेंट के साथ जुड़ेंगे, ठीक, ऐड होंगे। Okay, the maximum number of electrons that can be present in the penultimate and the anti penultimate is 18 और 32। और देखिए पेनअल्टीमेट का मतलब होता है इसके जस्ट अंदर वाले, ठीक, और इसके जस्ट अंदर वाले में 18 होना ज़रूरी है, इतना इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। और इसके जस्ट, इसके जस्ट अंदर वाले को बोलते हैं एंटी पेनल्टीमेट, ठीक, तो इसमें 32 हो सकता है। तो इस तरह से हम लोग जान गए वैलेंस पेनल्टीमेट, एंटी पेनल्टीमेट, समझ में आ गया। तो इस तरह से वैलेंस में एट और उससे पहले वाले में एटीन और उससे पहले पे, एंटी पेनल्टीमेट में थर्टी टू इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, इसमें ये कहा जा रहा है। तो बोर बेरी स्कीम इसी तरह से दिए हैं कि इलेक्ट्रॉन कैसे किसी ऑर्बिट में या किसी भी एटम के अंदर उसके ऑर्बिट में किस तरह से इलेक्ट्रॉन सजा हुआ है न्यूक्लियस के अराउंड, ये बता सकें। एटम उसके बाद में कहा जाता है कि atom is considered to be stable if its outermost orbit contain eight electrons. देखिए बात मैंने भी कहा, और किसी भी एटम के अंदर में, किसी भी एटम के अंदर में अगर एट इलेक्ट्रॉन इसके वैलेंस शेल में प्रेजेंट है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर एट है तो वे स्टेबल है, स्टेबल ऑर्बिट या स्टेबल किसी भी वैलेंस शेल में अगर एट इलेक्ट्रॉन्स है तो स्टेबल कहा जाएगा, वो एटम को स्टेबल कहा जाएगा। ओके, तो स्टेबिलिटी ऑफ एटम के बारे में थोड़ा सा उन्होंने बताया। अब हम लोग समझेंगे geometrical representation of structure of an atom. किसी भी एटम के ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर जो होते हैं उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उसको समझेंगे। चलिए समझ लेते हैं। एटॉमिक नंबर अगर कार्बन का सिक्स है, देखिए यहाँ सिक्स है और मास नंबर ट्वेल्व है। देखिए क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, atomic number of carbon is six and mass number of carbon is twelve. देखिए इसमें बोला जा रहा है जेड यहाँ सिक्स है और मास नंबर ए बारह है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। जितना इलेक्ट्रॉन होता है, जितना जेड होता है जितना, उतना ही प्रोटॉन होता है, उतना ही इलेक्ट्रॉन होता है किसी भी न्यूट्रल, न्यूट्रल एटम के लिए। ठीक, तो यहाँ पर हमको इलेक्ट्रॉन पता चल गया, न्यूट्रॉन कैसे पता चलेगा तो हम बता देते हैं। पहले प्रोटॉन के बारे में पता चलना चाहिए क्योंकि इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वही उसका प्रोटॉन होता है, यहाँ पर मैंने बताया। और हमें मास नंबर से घटाने के बाद में, मास नंबर से प्रोटॉन को घटाने के बाद मुझे पता चल जाएगा क्या इसमें न्यूट्रॉन कितना है। तो बारह में से सिक्स घटाइए तो सिक्स मिल जाएगा। देन नेक्स्ट है एल्युमिनियम। एल्युमिनियम ट्वेंटी सेवन इसका मास नंबर है, यानी कि इसका जो ए है ट्वेंटी सेवन है और ए क्या है और एम इसके पास मास नंबर ट्वेंटी सेवन हो गया जो ए से डिनोट किया जाता है। और इसका जो जेड है थर्टीन है, तो इलेक्ट्रॉन जो होगा जेड के बराबर होगा, दैट इज़ पी के बराबर होगा। पी बराबर जेड बराबर ई बोला जाता है। ठीक, तो इलेक्ट्रॉन्स पता चल गया हमारे पास कितना है थर्टीन, हमारे पास प्रोटॉन भी पता चल गया दैट इज़ जेड के बराबर है। तो मुझे निकालना क्या है अब न्यूट्रॉन। तो इसमें जो ट्वेंटी सेवन मास नंबर है दैट इज़ ए में से जेड को घटाने पर हमको एन मिल जाएगा। तो फार्मूला इसी तरह से होता है, हम बता देते हैं फार्मूला क्या है। ए माइनस जेड कितना हो जाएगा, twenty seven minus थर्टीन, फोर्टीन निकल के आ जाएगा। देखिए एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जेड बराबर पी बराबर ई, फोर न्यूट्रल एटम, ठीक। जितना जितना इसका एटॉमिक नंबर होगा उतना ही प्रोटॉन होगा, उतना ही इलेक्ट्रॉन, ठीक। तो ये सब के बारे में पता है। अब देखिए मास नंबर ए निकालने के लिए ए बराबर मास नंबर होता है, मास नंबर, मास नंबर निकालने के लिए होता है एटॉमिक नंबर प्लस न्यूट्रॉन, ठीक। और इसी फार्मूले से हम लोग को पूरा आंसर पता चल जाता है। देखिए इसके अंदर में देखिए ये कार्बन है, सिक्स न्यूट्रॉन और सिक्स प्रोटॉन इसी तरह से रहता है, और इसके अराउंड दो, दो चार पाँच एक छः, सिक्स इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते रहते हैं, ओके। तो ये रहा आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर, और इसी के अराउंड पूरे चीज़ हमने समझा क्या क्या है। और आपको कोई भी परेशानी हो तो आप पूछ सकते हैं। और अब आपका चैप्टर एंड हुआ, और बिंदास आप लोग रिवीजन करते रहिए और स्टडी करते रहिए। Thank you for watching.